लीजिये एक डजन गाजर थैंक्स अब नाइस टेर चलो मेरी बच्ची जूडी गोलो मुल बेटी ये पेटने मियाद है क्या हाल है ठीक हो जूट मत बोलो मौ और कान दोनों लटके हुए है मुझे क्यों लगा कि मैं दुनिया बदल सकती हूँ क्योंकि तुम मेहनती हो कुछ भी कर सकती हो और तुम मेहनत से कभी नहीं दरी हाँ इतनी मेहनत की कि अब मेरी वज़े से सारे मासुम शिकारी चेंसित जी भी नहीं सकते हो सारे के सारे नहीं मिसाल के तोर पर इसे ले लो, क्या टाइमिंग है ये तो वही लफंगा लोमडी है हाँ, सही पहचाना हम साथ में काम करते हैं वो हमारा पार्टनर है, तुमने हमारी सोच बदली और हम ये कदम उठा पाए बिल्कुल सही, पता है इसका नाम शेहर के नामचीन शेफ में लिया जाता है ये तो ये तो बहुत अच्छी बात है अब लफंगे नहीं रहे, सुधर गए हाँ ये जूडी मैं कबसे तुम्हें सौरी कहना चाहता था अच्छी मैंने बच्पन में तुम्हें तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया पर तब मुझ में जजग भरी थी और इसे दूर करने के लिए मैं बिना बज़े किसी पर भी बरस पड़ता था ये बच्चो वहा मदा वो दूर रहो मिटनी केंपन होनी सी ठीयस से आपने तो फूल का नाम नहीं पुरा एड्रेस बता डाला हम लग तो सिर्फ उसे कहते हैं नाइट हाउलर्स सॉरी पर क्या कहा तुमने ओ ये इन फूलों की बात कर रहा है जूडी इन्हें कीडों को खेतों से दूर रखने के लिए उगाता हूँ पर टेरी पेंट का असर देखकर बच्चों को इन से दूर रखता हूँ हाँ जब हम छोटे थे तब टेरी ने एक फूल काया था और पागल हो गया था उसने तुम्हारी मॉम को जोर से काटा था यानि खरगोश भी जंगली हो सकते हैं जंगली कहना तो बड़ा इल्जाम हो गया हाँ लेकिन दर्ग बहुत हुआ था होना ही था अरे उस जख्मों के निशान आज तक हैं ऐसा काम जंगली ही करते हैं नाई टावल उसका मतलब बुल्स नहीं है वो फूल है अन फूलों के वज़े से शिकारी खोखार हो जाते हैं अब समझ गई अब बता चल गया गड़वर कहा होई थे ओ चावी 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 जली जली तो तुम कुछ समझी उसने क्या कहा बेलकुल नहीं समझी चलो अच्छा है आपको भी नहीं समझा मुझे तो लगा सिफ मेरे ही कान खराब है